सो हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। सो दोस्तों, मैं अभी सोच ही रहा था कि क्या वीडियो बनाया जाए और क्या आप लोगों को बताया जाए, और कोई नया न्यूज़ नहीं दिख रहा था जो कि आप लोग से कुछ अपडेट नहीं आया था, ना वीज़ा का अपडेट, ना इमिग्रेशन का अपडेट, ना आउटपास का अपडेट, ऐसा कोई भी अभी अपडेट मलेशिया से निकल कर नहीं आ रहा है। तो एक्चुअल में सोचा क्यों ना आप लोगों को बता दिया जाए कि आप आखिर में आप लोग के मन में ये चीज़ रहता होगा ज़रूर कि अगर हम लोग मलेशिया में आते हैं तो कितना पैसा लास्टली कमा सकते हैं, ठीक है, कितना पैसा कमा सकते हैं मलेशिया आने के बाद एक साधारण सा हेल्पर के रूप में कितना पैसा आप लोग लास्टली कमा सकते हो। वही चीज़ आप लोग इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग अगर मजदूर के काम करने के लिए मलेशिया में आ रहे हो तो आप लोग कितना से कितना पैसा कमा सकते हो। देखिए, आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ, ये है मलेशिया का पैसा। जो लोग को भी नहीं लगता है कि मैं मलेशिया में हूँ तो भाई आप लोग देख लीजिए, मेरे हाथ में मलेशिया का मलेशिया रिंगिट है, ठीक है। देखिए, मैं बैक कैमरा करके आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ। सो ये देखिए, ये है मलेशिया का पैसा, ठीक है, इसको बोलते हैं रिंगिट। जो भी भाई मेरा वीडियो नहीं देखे, बहुत दिन के बाद देख रहे हैं, जो है फर्स्ट बार देख रहे हैं, वो पैसा वाला वीडियो नहीं देख रहे हैं। देखिए, ये है मलेशिया का रिंगिट, ये हो गया मलेशिया का एक रिंगिट। फिर आऊँगा टॉपिक पे कितना आप लोग पैसा कमा सकते हो। ये हो गया मलेशिया का एक रिंगिट, और 10 रिंगिट का भी नोट होता है, 5 रिंगिट का भी नोट होता है, 50 रिंगिट का नोट होता है और 100 रिंगिट का नोट होता है। तो अभी मेरे पास यही नोट था और नोट जो है 100 रिंगिट का नोट मेरे पास नहीं था, 10 रिंगिट का भी नोट अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं था। तो ये देखिए, एक रिंगिट का नोट है, कुछ एक रिंगिट का नोट इस तरह से दिखेगा, और ये हो गया 20 रिंगिट का नोट, ठीक है, ऐसा 20 रिंगिट का नोट दिखेगा। और ये हो गया 50 रिंगिट का नोट, ठीक है, ये हो गया 50 रिंगिट का नोट। बात करें एक रिंगिट, मलेशिया का एक रिंगिट इंडिया में कितना होता है, तो इंडिया में ये जो पैसा बढ़ते रहता है घटते रहता है, मतलब 17 रुपया प्लस चलता है। किसी मंथ 18 रुपया, 18.5 रुपया भी चलता है, किसी मंथ 19 रुपया भी चल जाता है। एक रिंगिट का 19 रुपया तक चला जाता है। अभी फ़िलहाल में 18 रिंगिट 50 पैसा से ऊपर ही जाएगा रेट, आप लोग भेजोगे तो, ठीक है। तो ये चीज़ तो डाउट क्लियर हो गया। मलेशिया का 1000 रिंगिट आप लोग भेजते हो इंडिया के अंदर में तो आपका 18,000 से ऊपर जाएगा। ये कितना आप लोग पैसा कमा सकते हो एक लेबर के काम में आप लोग आ रहे हो मलेशिया के अंदर में, तो ये तो आप लोग पैसा देख लिए और पैसा समझ लिए। तो देखिए, एक्चुअली मलेशिया में जो लेबर कैटेगरी का पेमेंट जो मिलता है, गवर्नमेंट यहाँ का पेमेंट देता है, जो गवर्नमेंट डिसाइड किया है पेमेंट, वो है मलेशिया का 1500 रिंगिट। 1500 रिंगिट इंडिया का कितना हो गया, ये हो गया इंडिया का लमसम 25,000 रुपया हो गया, ठीक है। 25,000 रुपया आप लोग मान कर चलिए 1500 रिंगिट आप लोग का हो गया, लेकिन उसमें भी रहना खाना होता है।
बात करें कि 25,000 रिंगिट आप लोग, 25,000 रुपया आप लोग नहीं कमाओगे, इससे भी ज़्यादा पैसा कमाओगे। कैसे कमाओगे? यहाँ पे कोई भी कंपनियाँ हैं, अगर आप लोग बुलाता है इंडिया से, नेपाल से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, आप लोग किसी भी कंपनी के अंदर में आ रहे हो काम करने के लिए, तो ये 8 घंटा ड्यूटी का ही पैसा देता है 1500 रिंगिट, ठीक है। आप लोग बात को समझिएगा, 8 घंटा ड्यूटी का ही 1500 रिंगिट मिलता है। उसके बाद ओवर टाइम चलता है, कॉन्ट्रैक्ट चलता है, और भी फ्राइडे का जॉब चलता है, फ्राइडे का काम चलता है, डबल सैलरी देता है। कोई भी कंपनी में आप लोग काम करोगे तो हॉलीडे चलता है, हॉलीडे में आप लोग काम करते हो, हॉलीडे में आप लोग को ट्रिपल सैलरी मिलता है। तो 8 घंटा ड्यूटी करने के बाद किसी कंपनी के अंदर में और 4 घंटा आप लोग ओवर टाइम करते हो। देखिए आप लोग सोचोगे कि ओवर टाइम हर कंपनी में मिलता है कि नहीं मिलता है, तो देखिए आप लोग मलेशिया के अंदर में आओगे तो लॉन्ग टर्म के लिए आओगे, शॉर्ट टर्म के लिए मलेशिया के अंदर में नहीं आओगे, क्योंकि मलेशिया का परमिट ही लगता है 3 साल का लगता है, 3 साल का एग्रीमेंट पेपर बनता है आपका, 3 साल के लिए आप लोग मलेशिया के अंदर में आओगे तो शुरू का 5 मंथ आप लोग को मान लीजिए कि ओवर टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पे मलेशिया में जो भाषा बोलते हैं, लैंग्वेज बोलते हैं, मलेशिया का लोकल लैंग्वेज जो है मलाई लैंग्वेज है। तो मलाई लैंग्वेज आप लोग को पहले सबसे पहले आप लोग थोड़ा बहुत सीखोगे, यहाँ के जगह के बारे में जानोगे, यहाँ के काम के बारे में जानोगे कि यहाँ पे हर एक चीज़ का नाम चेंज है। तो ये सब चीज़ आप लोग जब जान जाओगे, नाम जान जाओगे, यहाँ का भाषा थोड़ा हल्का जानने लगोगे, तो आप लोग को ओवर टाइम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और एक दिन के अंदर में ओवर टाइम का जो रेट चलता है मलेशिया के अंदर में 12 रिंगिट से लेकर 14 ringgit, 15 ringgit, 10 ringgit over time का रेट चलता है, ठीक है। अगर एक दिन के अंदर में अगर आपका ओवर टाइम लगता है 4 घंटा भी, तो 4 घंटा का रेट हो गया 50 रिंगिट, आपका ओवर टाइम हो गया। अगर 1 मंथ के अंदर में 15 दिन भी अगर आप लोग ओवर टाइम कर लेते हो, अगर आपका 15 दिन में भी ओवर टाइम लग जाता है तो इसका 700 750 रिंगिट हो जाएगा आपका ओवर टाइम का पैसा। फ्राइडे हटा दीजिए, अगर फ्राइडे अगर आपका 2 लग जाता है तो इसका 1000 रिंगिट हो गया, तो कितना मिलाकर हो गया 1500 बेसिक सैलरी और 1000 रिंगिट आप लोग ऊपर से मान लीजिए, ये ओवर टाइम, फ्राइडे, हॉलीडे सब मिलाकर, तो इन सबको मिलाकर हो गया 2500 रिंगिट। 2500 रिंगिट आप लोग जानते हो इंडिया का कितना हो गया, 2500 रिंगिट हो गया इंडिया का लमसम 45,000 रुपया। तो 45,000 रुपया में आप लोग मान लीजिए मलेशिया में महंगाई है, ये चीज़ आप लोग सोच लीजिए, इंडिया से आप लोग आओगे तो मलेशिया में हर सामान आप लोग को महंगा मिलेगा इंडिया का अपेक्षा। अगर आप लोग इंडिया में कोई भी चावल खरीदते हो तो चावल वहाँ पे इंडिया के अंदर में 1 kg 50 रुपया बहुत हो गया, मतलब अच्छा सा चावल, मतलब नॉर्मल एक चावल जो खाने वाला चावल 50 रुपये में बहुत ही एक अच्छा चावल मिल जाएगा आप लोगों को। लेकिन मलेशिया के अंदर में आप लोग चावल खरीदने जाओगे तो मलेशिया के अंदर में आप लोग चावल स्टार्टिंग प्राइस होगा इंडिया का 90 रुपया, 95 रुपया पर kg आप लोग के हिसाब से स्टार्टिंग होगा चावल का प्राइस। वैसे ही आटा भी यहाँ पे महंगा है, आटा भी आप लोग को वहीं 90 के ऊपर ही आप लोग जाइए तो 1 kg आप लोग को आटा मिलेगा। तो आप लोग कम से कम भी खाना में पैसा आप लोग का जाएगा तो 300 रिंगिट आप लोग को लग जाएगा मंथ का खर्चा, खाने का बस, पॉकेट खर्चा, मोबाइल खर्चा, ये सब चीज़ मिलाकर आपको 500 रिंगिट निकाल देना है, ठीक है।
2500 रिंगिट में से आप लोग को 500 रिंगिट निकाल देना है, आपका रहने का खर्चा हो गया, मतलब रूम खर्च तो नहीं लगता है, आपका पॉकेट खर्च हो गया, आप बाई the way market जा रहे हो, इधर जा रहे हो उधर, तो कुछ ना कुछ खाओगे ही, खाने का खुराकी हो गया, मोबाइल खर्च हो गया, क्योंकि मोबाइल भी रिचार्ज यहाँ पर करोगे तो यहाँ पे कम से कम आप लोगों को रिचार्ज करना पड़ेगा 30 रिंगिट, 25 रिंगिट, इतना रिचार्ज करना पड़ेगा। मंथ का आपका हो गया 25 रिंगिट भी आप लोग ले लीजिए, 30 रिंगिट अगर आप लोग रिचार्ज करते हो तो इंडिया का हो गया 600 रुपया। तो इतना पैसा आप लोग निकाल दीजिए, 500 रिंगिट आप लोग अपना निकाल दीजिए तो 2000 आप लोग को बच जाएगा। तो 2000 आप लोग भेजोगे इंडिया के अंदर में तो इंडिया में हो गया 36,000, 35,000 रुपया आप लोग आराम से भेज सकते हो मलेशिया से काम करने के बाद। ये लेबर कैटेगरी में अगर आप लोग आते हो तो काम करने के लिए, ठीक है। लेकिन इससे भी ज़्यादा काफ़ी सारे लोग कमाते हैं, कॉन्टेक्ट करते हैं तो कमाते हैं, और भी एक्स्ट्रा काम करते हैं तो कमाते हैं। तो कोई भी लिमिट नहीं है मलेशिया के अंदर में पैसा कमाने के लिए। मतलब एक लेबर कैटेगरी से आने के लिए मलेशिया के अंदर में आपका जॉब लग रहा है तो दुबई, कुवैत, कतर, इन सब देशों से आप लोग अच्छा पैसा कमा सकते हो मलेशिया के अंदर में। मैं मलेशिया के अंदर में हूँ, मैं काफ़ी सारे भाई से मिलता हूँ जो कि दुबई में भी जाकर काम किए हैं, सऊदी अरब में भी जाकर काम किए हैं, कुवैत, कतर, सभी देश में जाकर काम किए हैं वो लोग। और वो लोग बताते हैं कि नहीं भाई मलेशिया ही अच्छा देश है, मलेशिया में अच्छा कमीनी है एक लेबर कैटेगरी वर्कर के काम करने के लिए। तो आप लोग मलेशिया के अंदर में आइए, मलेशिया के अंदर में आप लोग आओगे तो कुछ इस तरह से आप लोग पैसा दिखेगा मलेशिया का। और मलेशिया के अंदर में जब भी आप लोग आइएगा तो प्रॉपर एक Work Visa पे आइएगा तो आप लोग को अच्छा रहेगा, आप लोग फंसोगे नहीं। तो अगर आप लोग विजिट वीजा पे आते हो तो मलेशिया के अंदर में आप लोग फंस जाओगे आकर, आप लोग पैसा नहीं कमाओगे, आप लोग खुद ही वापस पैसा देकर जाना पड़ेगा इंडिया के अंदर में। तो बस यही एक छोटा सा वीडियो बनाया था जिसमें आप लोग बताने की कोशिश किया था आप लोग कितना पैसा कमा सकते हो मलेशिया के अंदर में। तो बस अच्छा लगे वीडियो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मलेशिया का जानकारी वाला वीडियो अपन चैनल पर बनाते रहता हूँ ताकि आप लोग उससे कुछ मलेशिया का जानकारी मिलता है। मिलते हैं किसी आने वाले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।